हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब देखे बिहार में अगर चुनाव है तो एमपी में भी 28 सीटों पर उप्चुनाव है कि मंत्री तक वोट के लिए विरोधियों के चर्णों में लोटते जा रहे है आठ बजे के हमारी तीस्टों सबसे स्पेशल रिपॉर्ट इसी पर आधारित है आखिर वोट के लिए नेता क्या आप कुछ नहीं करते हैं आप देखिए इस रिपॉर्ट आज बंपी की गजब कहानी विरोधि के शिर्चर्णों में मंत्री जी का शास्थां वोट के लिए कॉंग्रेस नेता की चरण बंदना मोबाइल कैमरे में कैद ये वीडियो मध्य परदेश उप्चनाव की सबसे ताजा और सबसे मज़ेदार तस्वीर है एक छोटे से कमरे में सोफे पर दो लोग बैठे है एक पीला घुर्टा सफेद पायजामा पहने और दूसरा हरी टीशर्ट और ट्रैक सूट वाला शक्स पीले घुर्टे वाले ये महाशे मध्य परदेश के उर्जा मंत्री प्रद्युम्न सींग तोमर है जोत्रादित सिंधिया के साथ कॉंग्रेस छोड़ कर बीजेपी में आए तो इनाम में मंत्री पन मिला और अब ये ग्वालियर से बीजेपी की ट्विट पर उपचुनाव लड़ रहे दूसरी तरफ कॉंग्रेस के सेक्टर अध्यक्षिर रगुनाज सींग तोमर है जिन से मंत्री जी अपने ले प्रचार करने के जिद कर रहे प्रद्युम्न सींग तोमर कॉंग्रेस नेता के सामने कॉंग्रेस नेता रहुनाज सींग तोमर ने जब हाँ चोल डिये तो प्रद्युम्न सींग तोमर सोफे से नीचे घुटने के बल बैठ गये कॉंग्रेस नेता के पैर पकड़ने के जिद करने लगे मंत्री जी की ये दशा देखकर कॉंग्रेस नेता के पैटे का दिल पसीच गया कहा पापा तो आपको ही सपोर्ट कर रहे हैं प्रद्युम्न सींग तोमर का ये वीडियो अब मध्य प्रदेश उप्चुनाव में चर्चा का विशय बन गया है चोकि मामला जेउत्रादित्य संधिया के ग्रिशेत्र का है इसलिए इसकी एहमियत और ज्यादा हो गई है ये वीडियो बताता है कि बगावतकर बीशेपी में आए कॉंग्रेस ही किस दौर से खुसर रहे है इस वीडियो को ट्वीट करते हुए मध्य प्रदेश कॉंग्रेस के पूर अध्यक्र अरुन यादव ने लिखा देखें कैसे एक बिकाव मंत्री ने कॉंग्रेस के टिकाव कारिकरता क्या के खुटने टेक दिये कॉंग्रेस के चंद नेता बिकाव हो सकते हैं मगर कॉंग्रेस का फ्रते कारिकरता टिकाव है दिख बिजे सिंग ने भी मौके को हां से जाने नहीं दिया बीजेपी पर निशाना साथते हुए ट्वीटर पर लिखा सिर्फ यही पर्ख है बिकाऊ और टिकाऊ में कॉंग्रेस कोफ ने टिकाऊ कारे करताओं और नेताओं का पूरा खयाल रखना चाहिए अभी तो घुटरे टेके हैं 3 नवंबर तक साश्टांग करेंगे मद्यप्रदेश की 28 सीटों पर 3 नवंबर को चुनाओ है इसके नतीजे तै करेंगे कि शिवराज का राज कायम रहेगा यह कमलनात की वाफसी होगी यह चुनाओ जोत रहते से सिंधिया के लिए नाक की लड़ाई है लेगिन जिस तरीके सुनके खड़ में उनके मिद्वार को गिर्दाना पड़ रहा है उससे बीजेपी की चिंता हैं जरूर बढ़ दी होगी झाल झाल